Hello friends, good morning, Radhe Radhe. तो कैसे आप लोग? उम्मीद है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ देखने को मिलेगा। पार्ट वन, पार्ट टू करके आएगा वीडियो। वो सुबह हो गई है और हम लोग नहा के कपड़ा ये सब धो लिए हैं। तो आज छत पे मैं कपड़ा सुखाने आई हूँ, क्योंकि रूम है एक कपड़ा सुखाने वाले, इसमें पूरा कपड़ा सब अभी बहुत फैला हुआ है, तो इसके लिए छत पे मैं रख देती हूँ ताकि छत पे बहुत जल्दी सूख जाता है। और उसके बाद हम लोग जा रहे हैं घूमने। आज संडे है तो सोचे चलो, भाई जी का फ़ोन आया था भैया का, बोले कि चलो आज घूम के आते हैं। तो ओला बुक कराए थे, तो हम लोग ओला में आज जा रहे हैं। बच्चे टेंपू के पीछे बैठे हैं, मस्ती कर रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं। तो हम लोग आ गए मंदिर में, iscon mandir है अहमदाबाद में। मंदिर में आ गए। यहाँ पे देखिए कितना अच्छा सुविधा है, चप्पल खुआए नहीं इसके लिए चप्पल को खोलो और थैली देते हैं वहाँ से, थैली में रखो और फिर नंबर वाइज है, अपना नंबर याद करके रखो, आते टाइम चप नंबर बोलो, चप्पल ले लो, चलते बनो। तब हम लोग मंदिर के सीढ़ी पे चढ़ रहे हैं और मंदिर में जा रहे हैं। ये कितना सुंदर मंदिर है, रंग बिरंग के भगवान सबका चित्र बनाया हुआ है मंदिर में। हर एक भगवान का है, बहुत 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 बड़ा बड़ा चित्र सब है। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और भगवान के नाम से एक सब्सक्राइब और एक लाइक कमेंट करते जाइएगा। ये गौ माता है, आशीर्वाद ले लीजिए आप लोग भी। जो गौ माता में देवता की वास होती है वो सब बनाई हुई है उनके पीठ पे, पेट पे। तो अभी आप लोगों को कान्हा जी के भी दर्शन होगी। आप लोग पूरा वीडियो को देखिएगा और बने रहिए वीडियो में, बहुत कुछ देखने को मिलेगा आज। भगवान से आशीर्वाद लीजिए आप लोग। तो हम लोग मंदिर भगवान की तरफ जा रहे हैं। और ये देखिए मंदिर के ऊपर तक कितना अच्छा अच्छा भगवान सबका चित्र बना है। और बच्चे को तो आज बच्चे सबको बहुत मज़ा आ गया। यहाँ पे प्रसाद के रूप में खिचड़ी मिलता है iscon mandir में, तो सबको हम लोग खिचड़ी खिलाए, वो भी वीडियो है। यहाँ पे सब भक्त सब बैठे हैं। आरती का भी टाइम हो ही रहा तो इसके लिए सब बैठे हैं आरती के लिए।
बहुत सुंदर मंदिर है। आप लोग भी कभी अहमदाबाद आइए तो iscon mandir ज़रूर घूमिएगा, इनका दर्शन करते हुए जाइएगा। ये दान पेटी और मंदिर भगवान का फोटो क्लियर नहीं आ रहा था, धुंधला जैसे आ रहा है। इसमें बहुत अच्छा अच्छा सजावट किया हुआ है, बहुत बड़ा बड़ा झूमर है, झूमर भी दिखाऊंगी मैं। तो प्लीज़ आप लोग देखिए और लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। देखिए बहुत ठीक से आ नहीं रहा था क्योंकि लाइट उनके पास बल्ब जल रहा था, इसके लिए कैमरे पे लाइट आ रहा था। ये झूमर है, चार से पांच झूमर लगी हुई है। इतना सुंदर है मंदिर के यहाँ से आने का मन नहीं हो रहा था। हम लोग लेट गए ही थे, लेट नहीं गए थे, थोड़ा बहुत और जल्दी जाते तो अच्छे से वीडियो हो पाता। वैसे कोशिश तो मैं पूरा की हूँ कि आप लोगों को ये दिखा पाऊँ ठीक से। और अब आप लोग देखिए झूमर देखिए कितना सुंदर है। ये रात होगा तब जाके इसमें लाइटिंग आएगी। आरव, रूही, माही आदि सबको बहुत मज़ा आया, भाभी। और मंदिर के अंदर ही प्रसाद मिलता है, भगवान का कपड़ा, फुलडाली, ये सब अंदर ही है। मॉल जैसा सिस्टम है मंदिर के अंदर ही। इसमें मना कर रहे थे वीडियो के लिए, पर मैं देख रही थी सबको करते हुए, तो मैं भी सोची चलो कर लेती हूँ, आप लोगों को भी दिखाऊँ अहमदाबाद का iscon mandir। तभी हम लोग चलते हैं चनामृत लेने। यहाँ पे चनामृत बट रही है, तो एक बार आप लोग भी वीडियो देखते जाइए और जय श्री कृष्णा बोलते जाइए। यहाँ पे सबको चनामृत बट रहा है। भाई जी, भाई जी भी अब आएंगे। सब बच्चे भी ले लिए, अब भाई जी की बारी। लाइन सिस्टम नहीं है यहाँ पे चनामृत लेने के टाइम। देखिए सबके सब लाइन में बैठे हैं भगवान के दर्शन के लिए।
और जो मैं आपको बोली थी कि मॉल सिस्टम है इसमें, मॉल जैसा सब कुछ मिलता है। कितना सुंदर डाली है, पर बहुत महँगा था, इसलिए हमने लिया नहीं, इसकी ज़रूरत भी नहीं था। मंदिर के अंदर चित्र फूल डाली के अंदर चित्र बनाई हुई है। किताब सब है भगवान के। तो मंदिर में जाते टाइम ही मैं देखी थी कान्हा जी सबका कपड़ा रखा था ठाकुर जी का, तो तब नहीं ले आते टाइम में खरीद रही हूँ। बहुत सुंदर सुंदर स्वेटर मुझे लेना ही था और जो कि मुझे यहाँ पे मिल गई, तो मैं उनके लिए स्वेटर ले रही हूँ। और स्वेटर का वीडियो मैं शॉर्ट में डालूँगी, वो आप लोग देख लीजिएगा।